चर्णजीत सिंग चन्नी की सरकार एक बड़े फर्जी वाले में फस गई है असल में जो इस वक्त चुनाव आयोग चुनाव की तारीखों का एलान कर रहा था ठीक उसी वक्त चन्नी सरकार डी जी पी के फर्जी दस्तावेज के सहारे बैक डेट में पुलिस के अधिकारियों का तबादला कर रही थी इस फर्जी वाले की पोल खुलते ही पंजाब में हड़कम मच गया और चन्नी सरकार को जवाब देते नहीं बन रहा है असल में आठ जन्वरी को पंजाब पुलिस के 47 से डी एस पी का ट्रांसफर किया गया था जब ये ट्रांसफर्स हुए थे उस वक्त चनाव आयूग की प्रेस कांफरेंस चल रही थी यहां तक कि वीके भवरा के नए डी जी पी की तेनाती के आदिश भी हो चुके थे चटोपाध्याई ने ये कह करके सारी पूल खोल दी कि ये उनके साइन नहीं है किसी ने फरजी साइन किये है इस दिन चटोपाध्याई की जगह वीके भवरा को नया डी जी पी लगाया गया था पंजाब पुलिस में ट्रांसपर के ये आदेश उस वक्त हुए जब ये सपष्ट था कि थोड़ी देर में पंजाब चुनाव को लेकर आचार सहिता लगने वाली है इससे पहले ही चुनावायोग ये घोशना करता कि अब आचार सहिता लागू हो गई है ये आदेश सामने आ गए जिसको लेकर उसी वक्त सवाल खड़े होने लगे थे ये ट्रांसफर्स इसलिए भी चर्चा में आये थे क्योंकि इसी दिन पंजाब सरकार ने सधार्थ चटोपाध्याय से कार्यकारी डीजीपी का चार्ज वापस ले लिया था उनकी जगह यूपी एसी से आए पैनल के मताबिक वीके भवरा को नया डीजीपी लगाया गया था ऐसे में उसी दिन चटोपाध्याय के आदेश और उनके साइन पर ट्रांसफर को लेकर सवाल खड़े हो रहे थे हालांकि इस सरकार की तरफ से अभी तक इस पूरे मामले में आधिकारी की प्रतिक्रिया नहीं आई है यूपी बधानसभा चुनाव दल्चस्प होता जा रहा है एक तरफ जहां राजनितिक चत्रपों के बीच जबानी जंग दिन बदिन गोली की रफतार से आगे बढ़ रही है तो वहीं दूसी तरफ जैसे जैसे चुनाव की तारीख नस्दीक आ रही है भाजबा का पर्चम भी बुलंद होता जा रहा है इस चुनाव में भाजबा की सीधी टकर सपा से है क्योंकि बीएसपी और कॉंग्रिस तो पहले से ही पस्त पड़ी हाफ रही है लेकिन खुद को मुकाबले में बढ़ चड़कर दिखाने वाले अखिलेश यादव का भी दम उसी दिन निकलना शुरू हो गया था जब आयकर विभाग के च्छापों में समाजवादी पार्टी के नेताओं के घर से बेहसाब दौलत मिलनी शुरू हो गई थी और अब बची खुची का सर योगी अदित्यनाथ निकाल रहे है अगर यकीन नहीं आ रहा है तो मतुरा के इस वाके को ही देख लीजी यहां सियम योगी से जब सवाल पूछा गया कि आपके एक सांसत कह रहे हैं कि उनको भगवान कृष्ण का सपना आया कि योगी जी मतुरा से चुनाव लड़े तो इस पर योगी अदित्यनाथ ने एक ऐसा तंस भरा जवाब दिया कि अगर वहां कोई समाजवादी पार्टी का नेताया कारे करता मौजुद होगा तो शर्म से पानी पानी हो गया होगा योगी ने कहा कि जब कंस की मूर्ति लगाने वालों के सपने में भगवान कृष्ण आ सकते हैं तो अपने भगतों के सपने में कृष्ण क्यों नहीं आएंगे बीजेपी सांसत के सपने में तो भगवान कृष्ण आए ही होंगे ये बिल्कुल सच हो सकता है लेकिन मैं चुनाव वहां से लड़ूँगा जहां से मेरी पार्टी कहेगी योगी के इस जवाब से सपा समर्थकों में खलबली मशना तै था लेकिन वो बेचारे करते भी तो क्या आखिर योगी ने कुछ जूट तो कहा नहीं था अगर किसी को भी योगी की बात पर जरा भी संदेह हो तो जरा याद कर लें कि 2016 में अखिलेश के खासम खास रहे रामवर्ख श्रीयादव ने किस तरह जवाहर बाग की घटना को अंजाम दिया था और कई दिनों तक मतुरा को बंधक बनाए रखा था फिर भला अगर योगी ने अखिलेश यादव और सपानेताओं को कंस का उपासक बता दिया तो क्या घलत कह दिया आम आदमी पार्टी पर विधन सभा चुनाओं में एक बार फिर चुनाओी टिकट करोड़ों में बेचने के आरोप लगे है आरोप लगाने वाला वेपक्ष नहीं बलकि आम आदमी पार्टी के ही कारे करता है चंदिगड में प्रेस कानफरेंस करके आम आदमी पार्टी के कार्ये करताओं ने पार्टी नितृत्वप पर करोड़ों में टिकट बेचने के आरोप लगाए साथ ही ये मांग की कि पार्टी को अब इस नेती को खत्म करना चाहिए पार्टी के मुहाली जिले के युवा प्रकोष्ट के अध्यक्ष गुर्तेज सिंग पन्नू और अपाध्यक्ष शीरा भानबौरा ने प्रेस कॉनफरेंस कर अपनी बात रखी इसके एक दिन पहले ही बलबीर सिंग राजेवाल ने केजरिवाल पर टिकट बेचकर करोड़ों की उगाही करने कारोप लगाये था अर्विंद के जरिवाल फिलहाल कोरोना से पीडित है और हाल ही में उन्होंने चंदिगड़ में नगरपाली का चुनाओ में अच्छा प्रदर्शन बनने के बाद वहां विजय यात्रा निकाली थी आरोप लगे थे कि कोरोना के लक्षन आने के बावजूद उन्होंने रैलियां की और लोगों से मिलते चलते रहे अब उनकी ही पार्टी के कारी करता प्रेस कांफरेंस करके अपनी ही पार्टी की पूल खोल रहे है करोडों रुपए लेकर टिकेट बेचने का आरोप लगाया चा रहा है यही है उनकी बदलाव वाली राजनी थी चंदीगड में आम आदमी पार्टी से कम सीटे होने के बावजूद भार्जबा अपना मेयर बनाने में काम्याब रही जिसके लिए भी पार्टी के कारिकरता अंदरूनी कलह को दोशी ठहरा रही है शिरुमणिया काले दल ने केजुरिवाल पर टिकेट बेचने के आरोप लगाए पार्टी के प्रवक्ता दलजीत सिंग चीमा ने कहा कि चुनाव आयोग को इस मामले में संग्यान लेकर मामला दर्ज करने के आदेश देने चाहिए क्योंकि आम आदमी पार्टी ने अपने पैम्फलिट्स में अन्य दलों से पैसे लेकर उसे वोट देने की सलाह लोगों को दी है चीमा ने कहा कि ये सफष्ट है कि पार्टी के टिकेट्स बेच कर अरुनद केजरिवाल खुद को अमीर बना रहे है आम आदमी पार्टी यही मॉडल हर जगे फालो कर रही है इसलिए जहां जहां चुनाव लड़ रहे हैं टिकेट्स बेचे जा रहे हैं बिपक्षी नेताओं के खिलाफ जूटे आरूब लगाने के लिए तकनीक का इस्सिमाल किया जा रहा है ये करोडों रुपए का घोटाला है जिसकी पोल उच्चिस्तरिया जाँच के बाद ही खुल सकती है वो चुनाओं में अमीरों पर दाउं लगा रहे हैं उनका दिल्ली मॉडल पूरण रूप से फ्लॉप है इसलिए पंजाब की जनता को दिखाने के लिए उनके पास कुछ नहीं है हाल ही में प्रेस कलब में रागव चड़ा की प्रेस कांफरेंस के दौरान कॉंग्रिस के पूर्व पारशद दिनेश धल को पार्टी में शामल करवाया जाना था लेकिन टिकट बटवारे को लेकर विवाद हो गया इस दौरान पंजाब के सहब रभारी के खिलाफ रागव चड़ा चूर है किनारे लगाए गए बात यहीं तक रहती तो गनीमत होती लेकिन मामला इतना बढ़ गया कि लोगों के बीच जमकर मार पीच भी हो गई टिकट बटवारे को लेकर करीब पचास मिनट हुए बवाल के बाद रागव चड़ा को पिछले दर्वाजे से बाहर भागना पड़ा प्रुधान मंत्री नरेंद्र मोधी आखेरित ने विराट विक्तित्यों के माले कैसे बन गई यह सवाल ऐसा है जिसकी गुत्य सुल्जाने में गांधी वाज्रा से लेकर ममता बैनोजी तक और केजरिवाल से लेकर अखेली श्यादो तक अपना सिर्खा पा रहे हैं लेकिन अगर आपको यह समुझना है तो जरा इस खबर पर अपने कान लगा दीजिए इस ठिटरन भरी ठंड में जब पारा लगातार पांच डिग्री से नीचे चला रहा है और रजाई से बाहर जहाकनी तक का मन नहीं हो रहा है काश्री विश्वनाथ धाम में काम करने वाले करमचारी नंगे पैर महादेव की सेवा में समर पित रहते हैं दरसल भगवान शिव की नगरी में काश्री विश्वनाथ धाम के अंदर चमडे या रबबर्स की चपल पहनना मना है इसलिए सभी करमचारी चाहे कोई भी मौसम हो हमेशा नंगे पैर ही रहते संपोर्ण सीवा भाव के साथ काम करती रहते हैं लेकिन इस कडाके के ठंड में पीए मोदी ने उनकी सुध ली है मोदी ने जूट की बनी सौजोडी चपले बाबा के धाम भेजी हैं जिससे की वहां काम करने वाले करमचारीयों को इस भयंकर ठंड से कोई कठिनाई ना हो जिन लोगों के लिए जूते भेजे गए हैं उनमें पुजारी, सेवा करने वाले, सुरक्षा कर्मी, सफाई कर्मी और अन्य लोग शामिल हैं आपको बता दे कि भगवानशों के अनन्य भक्त मोदी का काशिव विश्वनाथ धाम से गहरा जुडावर है वेवारानसी में सभी मुद्दो और घटना करम पर बहुत करीबी से नज़र रखते हैं चोट-चोटी बातों पर ध्यान देनी और गरीबों के प्रती उनके चिंता का या एक और उधारन भर है पुछले महीने पीएम, मोदी ने काशिव विश्वनाथ कोरिडोर का भी उधगातिन किया था परियोजना का उधगातिन करने के साथ प्रधानbleian मोदी ने उन 2500 नर्मानकारीगरों और शिल्पकारों के साथ दोपहर का भोजन किया था पुराने मंदिर को एक नया रूप देने के लिए रात दिन मेहनत की थी। इतना ही नहीं मोदी ने विश्वनात धाम में काम करने वाले मुझदूरों पर फूल बर्साकर उनका अभिनंदन भी किया था। और अब जब उन्हें यह जानकारी मिले कि मंदिर परिसर में चमड़े या रबर से बने जूते चपल को पहन कर प्रवेश करना प्रतिबंदित है तो सुरक्षा कर्मियों सेवादारों और पुजारियों को ठंड से बचाने के लिए पीम ने जूट उन और रंग बिरंगे धा अगों से वोने खास चपल भेजी हैं जिन्हें मंदिर परिसर में भी पहना जा सकेगा आखिर यह सच है कि जिसने पीड़ा देखी वो ही पीड़ा बातने का प्रयास कर सकता है ब्यूरो रिपोर्ट निउस अफ इंडिया पंजाब विधान सभा चुनाव के लिए पंजाब कॉंग्रिस ने सर्वे रिपोर्ट के आधार पर 35 प्रत्याशियों के नाम के लिस्ट पार्टी हाई कमान को भेजी है जिसमें कैप्टन समर्थक 9 विधायकों का पत्ता कार्ड दिया गया प्रदेश कॉंग्रिस ने पहली लिस्ट के साथ उन 9 विधायकों के नाम भी भेजे हैं जिनकी 2022 चुनाव में टिकेट काठे जाने का जिक्र किया गया है इसके पीछे मुख्यकारण उक्त 9 विधायकों की सर्वे रिपोर्ट सही न आना बताय जा रहा है लेकिन कहा जा रहा है कि सारे कैप्टन समर्थक हैं और नवजोट सिंग सिध्धू को उन पर आपती है माना जा रहा है कि कुछ दिनों में कॉंग्रिस अपने प्रत्याशियों की पहली सूची जारी होने के बाद कैप्टन का खेल शुरू होगा हौकिस्टिक और गेंद चुनाव चिन्न मिलने के बाद इसी वज़े से कैप्टन ने कहा कि अब बस गोल करना बाकी है जाहिर है ये गोल कॉंग्रिस के इलाके में होना है पवन गुयल ने बताया कि पंजाब विधान सबर चुनाव को लेकर कॉंग्रिस ने केंद्रे चुनाव समिति की पहली बैठक बुलाई है ये बैठक वर्च्वल तोर पर आयुजित की गई करीब 35 उम्मिद्वारों के नाम पर आम सहमती बनने के बाद केंद्रे चुनाव समिति को इन नामों को सौंफ दिया गया इस बैठक में करीब 25 उम्मिद्वारों के नामों पर चर्चा हुई उन्होंने बताया कि सर्वे रिपोर्ट के अनुसार प्रत्याशियों के पहली लिस्ट के साथ उन नौ मौजुदा विधायकों के नाम भीजे गए हैं जिनकी इस बार टिकेट काटी जानी है सुत्रों के अनुसार 15 से 20 नामों पर C.E.C. ने अंतिम मुहर लगा दी है उम्मिदवार बनाया जाएगा पार्टी इसका कड़ाई से पालन करेगी सुत्रों के मताबिक जिन विधायकों के टिकेट कटने की बात कही जा रही है वे पूर्वसियम कैप्टन अमरंदर सिंग के करीबी बताय जा रही है दूसरी तरफ कैप्टेन अमरंदर सिंग के पार्टी के नए चुनावचिन होके स्टिक और बॉल पर कॉंग्रेस वधायक परगट सिंग ने तंसकसा परगट सिंग ने कहा कि जब किसी नौसिखिया को ये चुनावचिन होके स्टिक पर कमेंट करने से रहना सके होकी कैप्टन परगट सिंग और कैप्टन अमरंदर सिंग के पुरानी जंग चल रही है अमरंदर सिंग सिंग रहते भी परगट सिंग उन पर हमला करते रहे परगट सिंग को पंजाब कॉंग्रेस प्रधन अवजूद सिंधू का करीबी माना जाता है जब कैप्टन अमरिंदर सिंग को हटाने के लिए कांग्रेस में बगावत हुई तो उसमें भी परगट सिंग शामिल रहे परगट ने कैप्टन के खिल कर मोर्चा खोला था जिसका इनाम भी उन्हें मिला और चरणजीद चन्नी के स्यम बनते ही न केवल में मंतरी बनाए गए बलकि इसके इच्छा के अनुसार उन्हें खेल और शिक्षा जैसे एहम मंतरा ले भी दिये गए कैप्टन अमरेंदर सिंग के चुनाव चिन्ह और परगट सिंग को लेकर सबसे पहले अकाली दल ने तंस कसा था अकाली दल के प्रवक्ता डॉक्टर दलजीत चीमा ने कहा कि हॉकी के कैप्टन यानी परगट सिंग कॉंग्रेस में चले गए और अब कॉंग्रेस के कैप्टन यानि अमरिंदर सिंग को हौकी खेलनी पड़ेगी इसी के मद्यनजर पंजाब विधान सबाचुनाव के एलान से ठीक पहले कॉंग्रेस पार्टी ने सुबह 11 बजे ये बैठक की गोयल ने बताया कि पार्टी के CEC बैठक से पहले उम्बीदवारों के नाम चैन को लेकर पंजाब की स्क्रिनिंग कमिटी अब तक चार दोर की बैठके दिल्ली में कर चुकी है इसी कमिटी के अंध्यक्ष और जमाकर ने पंजाब के प्रभारी हरी शौधरी कॉंग्रेस में टिकेट बटवारे की तस्वीर जैसे जैसे साफ होती जा रही है पार्टी में बगावत के सुर्फ फूटने लगे है पहली लिस्ट में कैप्टिन समर्थक नौ विधायकों के टिकेट काटे जाने से कॉंग्रेस में खलबली मची है लेकिन इधर सुनु सूध की बहन मालविका सुध सचर को कॉंग्रिस में शामिल करवाना अब उसे भारी पड़ने लगा है वजहिए कि मालविका के विरोध में मोगा के विधायक हरजूत कमल ने कॉंग्रिस के खिलाफ खुली बगावत कर दी हरजूत कमल ही नहीं बलकि उनके साथ कॉंग्रिस का एक बड़ा गुट पार्टी के खिलाफ हो गया कमल ने निर्दलिय चुनाव लड़ने का ऐलान किया विधायक हरजूत कमल ने खुद को नज़र अंदास किये जाने के बाद कॉंग्रिस के खिलाफ बागी सुरह अखियार कर लिए कॉंग्रिस ने मालिविका को पंजाब विधान सबाचनाव 2022 मोगा सीट से उतारने का फैसला किया जिसको लेकर हरजूत कमल वेहद नाराज है कारेकارताओं से हरजूत कमल ने कहा कि पंजाब के मुख्य मंत्री चरन जीथ सिंग्चनु का टिक्ट कटने पर भी वे नरदलिय चुनाव लड़े थे और अब वे भी निरदलिय चुनाव लड़ेंगे उन्होंने कहा कि निर्दलिय रड़ने का मतलब ये नहीं कि वो लावारिस हो गए है कभी दिल्ली से तो कभी चंदी गड़ से उनके पास फोन आ रहे हैं बताया जा रहा है कि मालविका सूद को कॉंग्रस में शामिल करवाने को लेकर मोगा में पंचाब के मुख्य मंत्री चरणजीत चन्नी और राज्य की पार्टी के प्रमुख नवजूद सिंग सिद्धू को हर्जूत कमल के समर्थकों के वेरूद का सामना करना पड़ रहा है कॉंग्रस के पार्शद और सरपंच विधायक हर्जूत कमल के घर के बाहर जमा हुए थे उन्होंने विधायक का टिकेट कटने की अटकलों को लेकर अपना विरोध जताया था लेकिन मालिव का सूध की एंट्री के बाद उन्होंने खुले तोर पर कॉंग्रेस पार्टी का विरोध जताया दे रिपोर्ट नियूज अफ इंडिया स्रीयम उधफ ठाकरे के अनुपस्थिते में मंत्रियों के साथ शरद पवार की बैठक के बाद महराश्टर का स्यासी पारा आसमान पर पहुँच गया बीजेपी ने इस बैठक के बाद सवाल करना शुरू कर दिया है बीजेपी ने महा अगाडी सरकार को निशाने पर लेते हुए पूछा क्या शरत पवार को कारियवाहक मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया अगर नहीं तो शरत पवार किस हैसियत से मंत्रियों की बैठक कर रही है बीजेपी विधायक राम कदम ने एक विडियो जारी कर लिखा कि सीम उधव ठाकरे के अनुपस्थित्ती में शरत पवार अब M.V.A. मंत्रियों के साथ राजनेतिक बैठक के कर रही है क्या शरत पवार महाराश्व सरकार के नए कारियवाहक मुख्यमंत्री है पवार किस हैसियत से M.V.A. मंत्रियों के साथ बैठक कर रही है इसके बाद सोशल मेडिया पर तहल का मशने लगा लोगों ने दैनादन सवाल करने शुरू कर दिये कई लोगों ने इस पर चुटकी भी ली लोगों का कहना है कि किसी पदपर नहीं होते हुए भी ट्वीट करते हुए लिखा कि इस तस्वीर को देखने के बाद अब क्या आपने सुना कि समविधान खत्रे में है समविधानिक संपत्ति के साथ समझोता किया जा रहा है क्योंकि पवार जी के पास विशिशा धिकार है इस ट्वीट पर एक यूजर ने लिखा कि महारास्ट एक अनुखा राज्ज है यहाँ पुलिस एक ट्वीट पर कारवाई करती है मुख्यमंत्री यहाँ नवेंबर दोहजार इकीस से लापता है इसके लिए लोग बिहार को कोस्ते रहे है लोगों ने पूचा कि पवार किस हैसियत से एक्टिंग सीम की तरह काम कर रहे है क्या वह राजेपाल द्वारा नामित किये गए है आखिर वे किस पत पर हैं जो मंत्रियों और अधिकारियों के साथ मीटिंग कर रहे है समविधान के अनुच्छेद 164 के तहट मुख्यमंत्री की न्यूक्ति राजेपाल करते हैं विधान सभा चिनावों में जिस पार्टी को भहुमत होता है उसके विधायक दल के नेता को मुख्यमंत्री न्यूक्त किया जाता है लेकिन शरत पवार ना तो विधायक दल के नेता हैं और नहीं विधायक ऐसे में वह मुख्यमंत्री के तौर पर काम नहीं कर सकते हैं The Report, News of India